चीजों की कहाई क्या तुम्हारे पास ऐसी कोई चीज है? मुझे अपनी चीजों से बहुत लगाव है सच में मुझे अपनी सबी चीजों से लगाव है क्या तुमने कभी सोचा है कि ये सब चीजों कहां से आती हैं और जब हम इने फैंकते हैं तो कहां चली जाती हैं? मुझे इस पर हमेशा चमबा हुआ किताबों के अनुसार सभी चीजे इन स्रेजों से गुजरती हैं कच्चे माल से, सामान बनाने से, सामान ढोने से, सामान के इस्तिमाल से, सामान फैंकने तक इस पूरे चक्र को मिला कर कहते हैं सामान का अर्थशास्त्र मैंने इसके बारे में ध्यान से खोजबिन की असल में मैंने पूरे संसार में 10 साल तक यात्रा की ये पता लगाने के लिए कि हमारी ये चीजें कहां से आती है और कहां चली जाती है जानते हो क्या पता लगा बहुत सी बातों का लोगों को पता ही नहीं उपर से पूरा सिस्टम ठीक लगता है कोई समस्या नहीं पर सच है कि पूरा सिस्टम मुश्किल में है इसका कारण है ये सिस्टम सीधी रेखा में काम करता है हमारी धर्ती पर जहां संसाधन गिने चुने हैं वहाँ पर यह सीधा चलने वाला सिस्टम लंबे समय तक काम नहीं करेगा यह सिस्टम हर कदम पर असली दुनिया से जुड़ा है असली दुनिया से उसका लेना देना है यह विभिन समाजों उनके कल्चर, अर्थविवस्ता और वातवरन से जुड़ा है पूरे रास्ते में इस सिस्टम पर मुश्किलें भी हैं पर यह हमें दिखाई नहीं देती क्योंकि चित्र अधुरा है तो आईए वापिस चलते हैं, उल्खाली स्थान भरते हैं और यह पता लगाते हैं कि क्या गायब है हाँ एक सबसे महत्वपून चीज जो दिखाई नहीं दे रही वो है लोग हाँ लोग जो रहते हैं और इस सिस्टम के साथ काम करते हैं इस सिस्टम में कुछ लोगों की दूसरे लोगों के मुकाबले ज्यादा चलती है वे कौन हैं? चले सरकार से शुरू करें मेरे कुछ दोस्त कहते हैं कि सरकार दिखाने के लिए टैंक का चित्र बनाना चाहिए कई देशों के लिए ठीक भी है वैसे भी हमारे देश में टैक्सों से हुई आमदनी का आधे से अधिक भाग मिल्ट्री पर खर्च होता है पर मैं सरकार दिखाने के लिए एक आम आदमी का चित्र बना रही हूँ क्योंकि मेरा मानना है कि सरकारें जनता के लिए जनता की और जनता द्वारा चलाई जाने चाहिए ये सरकार का काम है कि वह हमारे अधिकारों की रक्षा करे और हमारा ध्यान रखे ये उनका काम है ये हैं बड़ी कमपनिया ये कंपनिया सरकार से बड़ी क्यों लगती हैं क्योंकि असल में ये सरकार से बड़ी हैं संसार की सबसे बड़ी पहली 100 अर्थविवस्थाओं में 51 अर्थविवस्थाएं प्राइविट कंपनियों की हैं जैसे जैसे ये कंपनिया अताकत में बढ़ती हैं सरकार के रवये में भी एक बदलाव आता है सरकार की कोशिश रहती है कि नागरिकों की जगे इन कंपनियों के काम में कोई और चन ना आए तो देखें कि पूरी तस्वीर के और कौन से हिस्से गायब हैं कच्चे माल को निकालना हम कच्चे माल के प्रोडक्शन से शुरू करते हैं जो कि संसाधन खत्म हो रहे हैं हम इन सब का बहुत ज्यादा इस्तिमाल कर रहे हैं यह सब सुनने में अजीब सा लगता है पर यह सच है और हमें इसका सामना करना पड़ेगा पिछले तीन दशकों में हमने प्रित्वी के एक तिहाई प्राकृतिक संसाधनों को खर्च कर लिया है हम इतनी तेजी से पेड काट रहे हैं खोद रहे हैं और कूडा फेंक रहे हैं कि प्रित्वी की उस पर रहने वालों को संसाधन दे पाने की शक्ती खत्म होती जा रही है अमरीका में जहां में रहती हूँ केवल 4 प्रतिशत जंगल ही बचे हैं हमारे पानी के 40 प्रतिशत संसाधनों का पानी पीने लायक नहीं है हमारे समस्या ये है कि हम अपने हिस्से से कहीं बहुत अधिक प्राकृतिक संसाधन खर्च कर रहे हैं अगर प्रतिश के सभी देश अमेरिका की गती पर प्राकृतिक संसाधन खर्च करें तो हमें 3-5 तक प्रतिश जैसे ग्रह चाहिए होंगे पर हमारे पास तो केवल एक ही प्रतिश है मेरे देश अमेरिका ने इसका इलाज निकाला है कि जाकर किसी और के संसाधनों का हिस्सा ले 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 यानि विकार शिल देशों का कुछ कहेंगे कि ये दूसरे देशों के संसाधनों पर अधिकार जमाने का एक घुमाव फिराव वाला तरीका है यही बात कूड़ा पैदा करने पर भी लागू होती है सारे संसार के 75 प्रतिशत जलस्त्रोतों से उनकी मशली पैदा करने की किशमता से अधिक मशलिया पकड़ी जा रही है प्रित्वी के 80 प्रतिशत प्राकृतिक जंगल काटे जा चुके है Amazon नदी इलाके में एक मिनट में 2000 पेड़ काटे जा रहे है यानि हर मिनट साथ फुटबॉल के मैदानों जितना क्षेत्र पेड़ रहित किया जा रहा है उन लोगों का क्या जो यहां रहते हैं? कुछ लोगों के अनुसार यहां पर रहने वाले लोगों का यहां प्राकृतिक संसाधनों पर कोई अधिकार नहीं यहां के रहने वाले लोगों की खरीदने की क्षमता कम है और इस सिस्टम में अगर आप बहुत सी वस्तुएं नहीं खरीते तो आपकी कोई कीमत नहीं तो अब कच्चा माल प्रोडक्शन के लिए जाता है वहाँ पर हम प्राक्रितिक संसादनों में उर्जा का प्रयोक कर जान लेवा केमिकल मिलाते हैं और ऐसा समान बनकर बाहर निकलता है जिसमें ये रसायन होते हैं आजगर मनुष्य द्वारा बनाए गए एक लाग से ज्यादा केमिकल काम में लाए जा रहे हैं इन में से कुछ ही को मनुष्य पर असर के लिए टेस्ट किया गया है इनका सेहत पर असर क्या होगा? ये केमिकल कितने हानिकारक है? इसके लिए कोई टेस्ट नहीं हुआ है तो हमारे स्वास्थे और वातावरन में ये केमिकल क्या प्रभाव डालते हैं? इसका हमें पता ही नहीं पर एक बात हम जानते हैं जहरीले केमिकल अंदर और जहरीले केमिकल बाहर जब तक हम खतरनाक रसायन सामान बनाने के लिए इस्तमाल करते रहेंगे तब तक हमारे घरों, काम करने के जगों, स्कूलों यहां तक कि हमारे शरीर में भी यह खतरनाक केमिकल पहुँचेंगे जैसे ब्रूमीन से आग बुझाने के रसायन ये रसायन वस्तों को जलने नहीं देते पर ऐसे रसायन नाड़ी तंतर यानि दिमाग पर बुरा असर डालते हैं पर फिर भी हम ऐसे रसायनों को कम्पूट्रों, गर के सामानों, सोफों, गर्दों यहां तक की तक्यों में भी इस्तेमाल करते हैं पहले हम तक्यों को ऐसे रसायन में डुबोते हैं फिर उन्हें घर लाकर आठ घंटे उस पर सर रख कर सोते हैं मुझे लगता है कि शायद अपने सिरों को आग से बचाने के और बहतर तरीके हम सोच सकते हैं चले आगे चले क्या आप जानते हैं कि खाने के वस्तों में सबसे अधिक खतरनाक रसायन किस में है? मा के दूद में इसका मतलब हम एक ऐसी सीमा पर पहुँच गए हैं जहां हमारे समाज के सबसे छोटे सदस से हमारे बच्चों को अपनी मा का दूद पीने से खतरनाक रसायनों की खुराक भी मिल जाती है कितनी अजीब बात है मा का दूद पिला पाना ऐसा काम है जो पवित्र है और इसे सुरक्षित होना चाहिए बच्चों के लिए मा का दूद जीवन दाई है और माओं को यह करते रहना चाहिए पर हमें इसकी रक्षा करनी है, सरकार को इसकी रक्षा करनी है मैं सोचती थी कि सरकार हमारा ध्यान रखती है इस सब खतनाक रसाइनों का सबसे ज्यादा असर तो फैक्टरी में काम करने वालों पर होता है उसमें बहुत सारी नव्यूवतियां होती है वे ऐसे जान लिवा रसाइनों के वातावरन में काम करती हैं जो कैंसर पैदा करते हैं और मातरित्व की क्षमता को खत्म कर देते हैं। मैं पूछती हूँ कि कौन सी मजबूरी है कि नव्यूवतियों को ऐसे वातवरन में काम करना पड़ता है। वे कोई और काम क्यों नहीं कर सकती। यही तो इस सिस्टम की खास बात है। स्थानिय कामधंदों और वातवरन के उ जाते हैं जो मरपटियों में रहते हैं और मजबूरी में कोई भी काम ढूलते हैं चाहे वो जानलेवा रसाइनों के वातवरन में काम करना ही क्यों न हो। तो इस सिस्टम में केवल प्राकृतिक संसाधन ही बरबाद नहीं होते। पूरी के पूरी जनजातियां और लोग भ इसा ही समान निकलेगा। फैक्ट्रियों से समान निकलने के अलावा प्रदूशन भी होता है। बहुत सारा प्रदूशन। अमरीका में उद्योग और फैक्ट्रियां चार खरब पाउंड जानलेवा रसायन बाहर फैकते हैं। असली संख्या तो इससे बहुत अधिक होगी। तो यहां भी एक सीमा है। क्योंकि कोई भी चार खरब पाउंड जानलेवा रसायनों के वातावरन में सांस लेना नहीं चाहता। तो वो क्या करते हैं। प्रदूशन फैलाने वाली फैक्ट्रियों को दूसरे देशों में इसका मतलब है जानलेवा रसायनों से भरी इन वस्तू को जल्दी से जल्दी बेच पाना। यहां एक ही उदेशे है। वस्तू की कीमत कम रखना तांकि लोग खरीते रहें और सामान का भंडार कम होता रहे। कीमतों को कम कैसे रखा जाता है। बेचने वाले दुकानों में काम करने वालों को कम तनख्वा देकर और उनको मिलने वाले और लाभों को कम करके। यह है कीमत के कुछ हिस्से को दूसरों पर डालना। यानि किसी वस्तू की कीमत में उसको बनाने की सही कीमत नहीं है। इसका अर्थ है कि जो वस्तू हम खरीद रहे हैं हम उसकी असली कीम प्लास्टिक का हिस्सा बना और शायद मेक्सिको में 15 साल के एक पच्चे ने एक फैक्ट्री में रेडियो बनाया चार डॉलर निन्याने सेंट तो दुकान में इस रेडियो को रखने की जगे के किराय से भी कम लागत है और उस कीमत का क्या जो बेचने वाले लोगों की तनख्वा या सामान के ट्रांसपोर्ट पर खर्च होई होगी तब मुझे महसूस हुआ कि मैंने रेडियो की असली कीमत दी ही नहीं तो फिर ये कीमत किस ने दी? कुछ लोगों ने अपने प्राकृतिक संसाधन खोकर अपनी साफ हवा को प्रदूशित करके बढ़ती होई कैंसर जैसे बिमारियों से ये कीमत दी कॉंगो के बच्चों ने अपने भविश्य का बलदान करके ये कीमत दी कॉंगो के 30 प्रतिशत से ज्यादा बच्चे स्कूल छोड़कर कोलतान धातु को खोदने में लग जाते हैं इसको हम अपने इलेक्ट्रोनिक्स के फैंके जा सकने वाले साजो सामान में इस्तेमाल करते हैं तो इन सब लोगों ने अपने स्वस्थे के खर्च के कुर्बानी दे कर ये कीमत दी ताकि मुझे ये रेडियो चार डॉलर 99 सेंट का मिल सके इन दी हुई कीमतों का कहीं कोई लेखा जुखा नहीं कमपनी वाले प्रोडक्शन कीमत को दूसरों पर डाल देते हैं वस्तों का इस्तेमाल ये है चीजों को इस्तेमाल में लाने का सुनेहरा तीर ये तीर ही तो पूरे सिस्टम का दिल है वो इंजन जो इस पूरे गड़बर सिस्टम को चलाता है इस तीर को कोई नुकसान न पहुंचे इसका में दोनों सरकार और बड़ी कमपनिया लगी हैं इसलिए तो 9 by 11 की दुरगटना के बाद जब सारा अमेरिका स्थब्ध था राष्टपते बुश बहुत सारी बाते करने को कह सकते थे जैसे मातम मनाने को प्रार्थना करने को आशा करने को पर उन्होंने कहा खरीदो उन्होंने और अधिक खरीदने का नारा दिया हम खरीद़ारों का देश बन गए हैं हमारी पहली पहचान है कि हमें खरीद़ार है ना कि हम माताएं अध्यापक या किसान है यही एक तरीका है जिसे हमारी कीमत आखी जाती है यह इस बात से भी आखी जाती है कि हम इस सुनहरे तीर को कितना दे पाते हैं और हम कितनी वस्त इस्तिमाल के 6 महीने के बाद भी उपयोग में रहती हैं। 50 प्रतिशत नहीं, सिर्फ एक प्रतिशत। इसका मतलब है उस सब सामान का 99 प्रतिशत जो हम खोदते हैं, बनाते हैं और ट्रांस्पोर्ट करते हैं, उस 99 प्रतिशत को हम कूडा मान कर फैंक देते हैं। 6 महीने के अ अपनी दादी या नानी से पूछो, चीजों की बचत और चीजों को दोबारा इस्तेमल कर पाना एक अच्छी आदत मानी जाती थी। फिर ये कैसे हुआ? सच मुझ, ये सब हुआ नहीं, बलके सोच समझ कर किया गया। दूतिय विश्वियोद के बाद ये सब लोग हिसाब किताब लगा रहे थे कि अमरी की अर्थविवस्था को कैसे तेजी से बढ़ा है जाए। खुद्रा व्यापार के विशेशग्ड विक्टर लीबो ने एक हल सुझाया, जो सब ने मान लिया। उन्होंने कहा, हमें इतनी सारी वस्थों बनाने वाली अर्थविवस्था की ज चीजे बदलें और तेजी से उन्हें फैंकें और राष्टपदी आइन तहावर के अर्थ सलाकारों की काउंसिल के अध्यक्ष ने कहा, अमेरिकन अर्थविवस्था का असली उद्देश्य उपभोगताओं के लिए और अधिक सामान उपभोगताओं के लिए? हमारी बेकार हो जाना और चीजों का बेकार हो जाना लगना, चीजों को नियोजित धंग से बेकार हो जाने का मतलब है कूरे दान के लिए डिजाइन करना, वे लोग सामान ऐसा डिजाइन करते और बनाते हैं कि वे सामान जल्दी से जल्दी बेकार हो जाए और हम उसे फैंक कर न जाना हो जाता है क्योंकि तक्निक बहुत तेजी से बदल रही है। मैं इसके बारे में जाननी को बहुत उत्सुकती तो एक बड़ा डेस्क टॉप कंप्यूटर खोल कर देखा कि अंदर क्या है। मैंने पाया कि जो हिस्सा बदल रहा है वो चिप एक कोने में लगा एक पर शुरू हुई। डिजाइनरों ने इनके बारे में खुल कर बात की। उन्होंने इस बात पर चर्चा की कि वस्तों जल्दी से जल्दी तूटें पर उपभोगता का उन वस्तों पर विश्वास बना रहे तांकि वे जाकर और खरीदे। यह सब जान बूज कर किया गया पर वस्तों इतनी जल्दी नहीं तूट सकती कि इस तीर को जिन्दा रख सकें। तो शुरू हुआ उपभोगता की नजर में वस्तों का बेकार होने का सिलसला। इसी कारण तो हम अक्सर ऐसा समान फैंक देते हैं जो काम कर रहा होता है। यह किया जाता है वस्तों का दिखन सफेद कंप्यूटर मॉनिटर है जो मैंने 5 साल पहले लिया था। मेरे साथ काम करने वाले ने अभी एक नया कंप्यूटर लिया है। उसके पास एक चमकता हुआ फ्लैट स्क्रीन वाला मॉनिटर है। यह उसकी कंप्यूटर, फोन और यहां तक की pen stand से भी मैच करता है। ऐ इसलिए नहीं होता कि कैसी जूती की एड़ी औरतों की सेहत के लिए ठीक है। बलकि इसलिए होता है कि पतली एड़ी वाले फैशन के साल में मोटी एड़ी पहनने से सब को पता लग जाता है कि आपने उपभोकतावाद के तीर को कुछ नहीं दिया। इसलिए आपकी कीमत म विग्यापन और मीडिया का इस सब में बहुत बढ़ा हात है। मीडिया भी इस सब को छुपाने में मदद करता है। इस वस्तों के अर्थशास्र का जो हिस्सा दिखाई देता है वे हैं खरीदारी। की कमी है जो हमें सची खुशी देती हैं जैसे परिवार, दोस्त, खाली समय हम पहले से ज्यादा मेहनत कर रही हैं। कुछ विश्य शग्यों का कहना है कि हमारे पास उतना भी समय नहीं है जितना सामंतवादी विवस्ता में काम कर रहे लोगों के पास था। क्या आप जानते हैं कि हम अपने बचे कुछे खाली समय में कौन से दो बड़े काम करते हैं। टीवी देखते हैं और खरीदारी करते हैं। अमेरिका में यॉरप के मुकाबले खरीदारी पर हम तीन से चार गुना ज्यादा समय खर्च करते हैं। इसमें हम काम पर जाते हैं, घर आते हैं तो बुरी तरह ठके होते हैं। इसलिए अपने नए सफे सोफे पर पढ़ जाते हैं। और टीवी देखते हैं। टीवी पर विज्यापन हमें बताते हैं कि हम ठीक नहीं हैं। अच्छा महसूस करने के लिए हम खरीदारी करते हैं। फिर खरीदे हुए समान की कीमत देने के लिए और ज्यादा मेहनत करते हैं। हम इस पागल कर देने वाले काम टीवी खरीदारी के चक्र में ऐसे फज़ जाते हैं कि रुक नहीं पाते। चीजों का कब्रिस्तान पहले की संख्या से दुगना है यह सब कोड़ा यानि कि वो समान जो हमने खरीदा था या तो एक बड़े से गड़े में दफना दिया जाता है या फिर जला कर गड़े में डाला जाता है दोनों ही तरह से प्रित्वी वाईउ और जल का प्रदूशन होता है और उसका असर मौसम पर भी पड़ता है इस माइने में जला कर राक करना तो बहुत पुरा है प्रोड़क्शन स्टेज पर उन जहरीले रसायनों को याद कीजिए जलाने से ये सब ही खतरनाक रसायन हवा में मिल जाते हैं असल में ये हावा में मिलकर और भी खतरनाक हो जाते हैं डायक्सिन की तरह है और बेकार वस्तों को जलाने के यंत्र डायक्सिन का सबसे बड़ा सोर्स है इसका मतलब है कि यदे हम बेकार वस्तों या कूड़ा जलाना छोड़ दे तो हम सबसे खतरनाक जहरीले रसायन के स्त्रोत को बंद कर सकते हैं हम इसे आज ही रोक सकते हैं अब कई कंपनिया अमेरिका में कूडे को जमीन में दबाने और जलाने का कम नहीं करना चाहती तो वो ये सब काम भी दूसरे देशों को भेज देते हैं और बेकार वस्तों को दोबारा इस्तिमाल करने की बात हाँ वस्तों का दोबारा इस्तिमाल या रीसाइकलिंग मदद करता है एक तो ये कूडा कम करता है और दूसरी और कच्चे माल को निकालने और प्रोडक्शन पर दबाव कम होगा हाँ, हमें वस्तों की recycling करनी चाहिए, recycling कभी भी काफी नहीं होगी, इसकी दो कारण है पहला, हमारे घरों से निकलने वाला कूड़ा पूरी समस्या का बहुत छोटा सा भाग है घर के कूड़े का हर एक थैला जो हम बाहर रखते हैं, सत्तर और थैले ऐसे तयार हो रहे होते हैं वस्तों के रूप में ताकि हम उनको फिर कूड़े में बदल सके तो यदि हम घर से निकलने वाले कूड़े का शत्प्रतिशत भी रिसाइक्लिंग करें तो भी समस्या पकड़ में नहीं आती कूड़े के बहुत सारे हिस्से की रिसाइक्लिंग नहीं हो सकती क्योंकि या तो उस भाग में टॉक्सिक रसायन है या उस कूडे की रिसाइक्लिंग की ही नहीं जा सकती जैसे उन जूस के टेट्रा पैक डिब्बों का क्या जिसमें धातू कागच और प्लास्टिक आपस में चिपकाई हुए होते हैं आप इनको रिसाइक्लिंग के लिए अलग कर ही नहीं सकते तो आप स्वेम मैसूस कर सकते हैं कि ये पूरा सिस्टम मुसीबत में है इसमें चलते हुए हम बहुत सारी सीमाओं से टकरा रहे हैं बदलते मौसम से लेकर घटती खुशी तक ये सब काम नहीं कर रहा इस सब तरफ फैली समस्या कि एक अच्छी बात है कई ऐसी जगए हैं जहां पर इसको फैलने से रोका जा सकता है जंगलों को बचाने के लिए बहुत से लोग काम कर रहे हैं और कई और साफसुत्रे तरीकों से वस्तों की परड़क्शन पर कई लोग काम कर रहे हैं मजदूरों के अधिकारों के लिए न्याय संगत व्यापार और वस्तों के कम से कम उपभोग के लिए कुछ कूड़े को जमीन में दबाने और जलाने को रोकने में लगे हैं कुछ लोग ऐसी सरकार बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो वस्तों में सरकार लोगों की हो और लोगों के लिए हो ये सब काम बहुत जरूरी है पर ये बाते और तेजी से होंगी यदि हम पूरे चित्र और इसके विभिन भागों को समझ सके यदि इस सिस्टम में काम करने वाले सभी लोग एक्ता बना ले तो हम सीधे इस सिस्टम को बदल कर कोई और नया सिस्टम बना सकते हैं ऐसा जो हमार प्रक्रितिक संपदा और लोगों को बेकार नहीं करता एक और रास्ता हमें चीजें खरीदो और फेंको इस सोच में बदलाव लाना है एक नई सोच आ रही है जो बराबरी और प्रक्रितिक स्त्रोथों को बनाई रखने पर जो दे रही है ऐसे रसायन जो नुक्सान ना पह याद रखिए, ये पुराने तरीके अपने आप नहीं बने, लोगों ने इने बनाया है, हम भी लोग हैं, तो आओ कुछ मिलकर नया बनाएं. कर दो आओ कुछ मिलकर नहीं बनाएं, तो आओ कुछ मिलकर नहीं बनाएं. कर दो आओ कुछ मिलकर नहीं बनाएं.